आज हम लोग the ants chapter का question answers को पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम लोग mcq को करेंगे what did the little black ant find वो जो छोटा black ant था उसको क्या मिल गया था तो उसको क्या मिला था लार्ज grain of wheat गेहूं का एक बहुत बड़ा सा अनाज का दाना उसको मिल गया था chapter आप लोगों ने explanation नहीं देखाया तो explanation जरूर देखें प्रिलिष्ट में मैं description में भी link provide कर दूँगा और उपर i button पे भी उसका link आएगा आप click करके देख सकते है the little black ant could not move the grain of wheat because उस छोटा ant था वो grain को move नहीं कर पा रहा था क्योंकि it was too heavy क्योंकि वो बहुत heavy था बहुत भारी था the neighbor did not help the little ant because neighbor and जो था वो उस छोटे ant को क्यों help नहीं किया था क्योंकि he was selfish वो selfish था बहुत ही selfish मतलब स्वार थी हाँ वो बहुत स्वार्थी था अपने से मतलब रखता था दूसरों की help नहीं करता था the speaker thinks the little children often behave crossly कभी-कभी बच्चे जो है वो crossly मतलब irritated behave करते हैं इरिटेट होते हैं गुस्ता करते हैं चिरचीड़ापन करते हैं अब हम लोग question answer को start करेंगे question answer को start करने से पहले आप सबसे मैं request करता हूँ कि channel पे नए हैं तो subscribe जरूर कर लिजे please अपने दोस्तों को share भी किजे और वीडियो को like भी जरूर किजे तो पहला question है what request did the ant make to his neighbor and जो है अपने neighbor से क्या request करता है दूसरे ant से जो उसका neighbor होता था neighbor मतलब पडोसी how did the neighbor react और उसका पडोसी ant जो है वो कैसा react किया था the ant requested his neighbor to help him to carry his wheat grain to his hole तो ant ने अपने neighbor ant से request किया था कि मुझे मदद करो मेरा जो wheat grain जो है दाना जो है wheat का केहूं का उसको मेरे hole तक पहुचाने में मेरी मदद करो the neighbor was annoyed with him दूसरा पाठ का अंसर है how did the neighbor reacted the neighbor was annoyed with him नेबर जो है उससे irritate हो गया मतलब छिल जला गया एक दम और उसको फिर मना भी कर दिया था help नहीं किया था है न who assisted the first ant with his load and why assisted का मतलब भी होता है help करना तो पहला ant को help की जरुरत थी अपने दाना को carry करना था उसको wheat का दाना को तो उसको किसने help किया और क्यों help किया आप लोग अगर poem को पढ़े होंगे poem को आप वीडियो देखे होंगे तो आपको पता होगा किसने help किया था another good-natured ant assisted the first ant एक दूसरा बहुत ही भला ant था बहुत ही अच्छा ant था good-natured का मतलब good-natured का मतलब बहुत अच्छा nature वाला बहुत अच्छा वो आकरके पहले ant की मदद किया with his load उसको load को carry करने में because क्यों मदद किया because the first ant was in need of help क्योंकि पहला ant जो था उसको मदद की जरुरत थी what lesson does the poem teach us बहुत important question है कि ये lesson जो है हमें ये poem जो है ये हमें क्या lesson सिखाता है क्या सीख देता है जीवन का the poem teaches us that we should behave good we should help each other and be kind to each other हम लोगों को अच्छे से behave करना चाहिए लोगों के साथ अच्छा बरताव करना चाहिए अच्छा स्वभाव रखना चाहिए अच्छा वेभार करना चाहिए हम लोगों को एक दूसरे की help करनी चाहिए हम लोगों को एक दूसरे के प्रती दयालू हो चाहिए तो यह हम इस chapter से सीखते हैं अब A3 का करते हैं question number one जिसमें जो extract दिया हुआ बुक से उसके उपर फिर question पूछा गया है you must shift yourself if you please तुम खुद से ही यह जो load है यह जो अनाजगदाना है उसको shift कर लो अगर तुम कर सकते हो तो please तो यह किसने कहा था who said this and to whom यह किसने किस से कहा who said this तो neighbor end ने यह कहा था the neighbor end जो पड़ोसी end था जिससे मदत मांगा गया था वो यह बात कह रहा है पहला end को कि भाई तुम खुदी अपना जो load है wheat का grain है जो मिला तुम को वो खुदी तुम shift कर लो खुदी पहुचा लो अपने hole तक the neighbor end said this to the first end what did the speaker do soon after this उसके बाद जैसे ही speaker यह बात सुना speaker कौन है यहाँ पर इस line के according speaker कौन इस line के according speaker जो है वो neighbor end है neighbor end नहीं न यह बात बोला कि अपना यह shift कर लो यह line कौन बोला neighbor end बोला तो means यहाँ पर speaker कौन है neighbor end है neighbor end बना है पडुसी end तो यहाँ पर वह भी बोल रहा की speaker जो है वो उसके बात बोलने के बाद तुरंद क्या किया the speaker crawled away selfishly and slept यह selfishly है s e l f i s h ly यहां पर थोड़ा सा अच्छा से clear नहीं आया उसके लिए मुझे मैं माफी चाहता हूं यह selfishly ठीक है यह selfishly speaker जो है वो रेंगता हुआ चला जाता है वहां से selfish बनते हुए और जाकर के सो जाता slept s l e p t ठीक है s l e p t slept sleep का past form है slept और जाकर सो जाता है explain the phrase shift yourself यह जो word बोला यह जो line बोला था वो shift yourself खुद से ही कर लो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह ही है it means to carry the load by on खुद से अपना load को carry कर लो उसके बाद number two में जो lines है वो हम लोग बढ़ते हैं फिर question देखेंगे इस पर for often often का मतलब होता है prior हमेशा for often it happens that children appear as cross as the ant every bit कभी कभी ऐसा होता है कि बच्चे जो है वो जो ant की तरह करते हैं वो जो ant ने irritation दिखाया selfishness दिखाया थोड़ा सा उस तरह से बच्चे भी करते हैं यह बात किस ने कहा यह बात जो है यह पोएट ने कहा है how did the children often appear यहाँ पर question पुछा गया how did children जो है prior कैसा behave करते हैं children often appear as irritating and selfish with friends and parents कभी कभी बच्चे भी irritating behave करते हैं और selfish भी बन जाते हैं अपने friends के साथ और parents के साथ यह selfish है यहाँ पर what does the speaker want little children to learn from the ends speaker क्या चाता है कि little children क्या सिखे इन चीटियों से चीटियों से बच्चों को क्या सिखना चाहिए यह speaker speaker क्या कहना चाता है इस पर the little children should learn to help each other little children को क्या सिखना चाहिए दूसरों की मदद करना सिखना चाहिए इन चीटियों से is the speaker giving a good advice to the children क्या speaker अच्छा advice अच्छा सला दे रहा है सबको बच्चों को yes, the speaker giving a good advice to the children speaker जो है वो बच्चों को अच्छी सला दे रहा है इसके बाद think and answer पहला question है how can we profit or benefit from being kind to each other एक दूसरे के साथ दयालू बन के हम लोग कैसे फाइदा कर सकते हैं कैसे benefit लाब पा सकते हैं being kind and helpful being kind and helpful to each other can always profit or benefit to us as we can fulfill our need by being kind and helpful just like the good-natured ant हम लोग दयालू बन के और मददगार बन के helpful बन करके एक दूसरे को फाइदा पहुचा सकते हैं क्योंकि ऐसा करने से हम लोग अपना काम को हम लोग अपना जरुरत को पूरा करते हैं हम आपका help करते हैं आप मेरा help करते हो हम लोग एक दूसरे का help करके अपना जरुरत को पूरा करते हैं ठीक उसी तरह से जिस तरह से वो good-natured ant जो बाद में आया था वो पहले वाले ant का मदद किया था Was the second ant really busy? क्या जो वो दूसरा ant था वो सच में busy था क्या? जो ऐसे ही move बना करके चला गया, गुसा करके चला गया और उसको help भी नहीं किया No, the second ant was not busy. The ant was irritated and denied to help the first ant Second ant जो था, neighbor ant वो busy नहीं था और वो क्या गया? वो irritated था The ant was irritated, वो irritated हो गया, ठीक है? और उसका help करने से, पहला चीटी को help करने से भी deny कर दिया Deny कर दिया मतलब help करने से मना कर दिया and went to sleep और सोने को चला गया Actually, he did not wanted to help the first ant सच में तो सच बात यह है कि वो जो पहला नेबर ant है वो पहला ant को help करना ही नहीं चाहता था What would you have done if the little ant had asked you for help? Discuss, question पूरा आप देख लेंगा बुक से तो यहाँ पर बोला गया कि अगर वो छोटा ant, little ant जो है आप से help मांगा होता तो आप क्या करते हैं? I would help the little ant if he had asked me to, if he would ask me for help यह to नहीं होगा या for help Because being kind and helpful is the main theme of humanity क्यों ऐसा मैं करता? मुझे अगर वो चीटी help मांगा हो तो मैं उसका help कर देता क्योंकि दयालू और helpful बनना ही humanity का main theme है मतलब इंसानियत का main theme है वो दयालू बनके रहना है और दूसरों की मदद करके रहना है तो यह chapter यहाँ पर खतम होता है कैसा लगा आपको वीडियो जरूर कमेंट करके बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए थैंक्स पर वाचिंग, have a nice day